प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी के नए अध्यक्ष की रूप में कॉंडाकाउं सीट से लगाता है दूसरी वार विधायक मने आदिवा सिनेता मोहन मरकाम ने चार्च ले लिया है प्रदेश कॉंग्रिस का रहल है राजी भवन रैपुर में मोहन मरकाम की ताज पोशी हुई आज ये जिम्मेदारी चारे पांस साल के बाद आप सौपर हैं मोहन मरकाम को बहुत सारी यादे हैं आप भावुग भी हो गए पांस साल संगर्च कर रहा है और सभी सांचियों ने चाहे वरिष्ट हो चाहे नौजवान हो चाहे जितने भी संगठन के लोगों ने जो संयोग दिया विप्रीज परिशिती में जो संयोग दिया है वो मेरे लिए जीवन भर के लिए यादगार रहेगा और जब उन संगर्चों को याद कहता है तो जिश्व दूर्प से मेरे लिए भावक भार अच्छा नहीं सबसे यादगार पल कौन सारा साड़े पास साल जब हम लोगों किसानों के लड़ाई लड़ रहे थे, अदवासियों के लड़ाई लड़ रहे थे, महिलाओं के लिए लड़ाई लड़ रहे थे और उसमें जो लोगों ने साथ दिया है वो अश्मर नहीं चाना है तो ये तो भुपेश भगेल अब तक प्रदेश अध्यक हैं हमारे लिए बहुत बोड़ी चुनाओती हैं इते चुनाओं में जीत भिलाना अपने यह बात कही यह थे कि चुनाओतियां क्या कुछ है वो बात मुहन मरकाम कॉंग्रेस के निय प्रदेश अध्यक्ष ने रखी उन्होंने आज वो कुर्सी को समाल लिया जिस कुर्सी पर सारे पांस साल से मुख्यमंतरी भुपेश बगिल काबिस थे कैमरमन शाम के साथ राइपूर से रुपेश कुपता है मद्धपदेश के आदे